जय यीशु की क्रिस्त में प्यारे भाइयों और बहनों, यीशु का पुनरुत्थान उन सभी महत्वपूर्ण प्रश्न का सही और पर्याप्त उत्तर है जिसे प्रेरित संत पौलुस ने कुरिन्थियों के नाम लिखे अपने पहला पत्र अध्याय 15 पद संख्या 55 में उठाया था। मृत्यु कहाँ है तेरी विजय, मृत्यु कहाँ है तेरा दंश। यहूदी नेताओं ने सोचा था कि नाजरेत के यीशु की कहानी गुड फ्राइडे के साथ समाप्त हो गई, लेकिन यीशु के पुनरुत्थान ने उनकी सोच को गलत स्थापित कर दिया। यीशु अब और नहीं मर सकते हैं, या यूं कहें कि यीशु जीवित है और हर जगह मौजूद हैं। मृत्यु एक वास्तविकता है, लेकिन जीवन का अंतिम शब्द नहीं हो सकता। जीवन ही हमेशा जीतेगा। नासरेत के यीशु के रूप में वह इस्राएल देश में रहे, लेकिन पुनर्जीवित प्रभु के रूप में यीशु ने सभी बाधाओं को पार किया और हर जगह और हर समय मौजूद हैं। हालेलुया। लूकस के सुसमाचार से पुनरुत्थान की कथा तीन महिलाओं यानी मगदला की मरिया, जोवान्ना और याकूब की मां मरिया और कुछ महिलाओं की गवाही पर निर्भर करती है, जो बदले में दो पुरुषों के शब्दों पर निर्भर करती है जो उन्हें दिखाई देते हैं। सुसमाचार लेखक संत मत्ती और संत मार्कुस एक देवदूत की बात करते हैं, जबकि संत लूकस दो स्वर्गदूतों की उपस्थिति की बात करते हैं। जी हाँ, वे देवदूत थे। यूनानी शब्द आंगेलोस का सीधा सा अर्थ है ये एक संदेशवाहक। हमारे सुसमाचार के संदर्भ में वे स्वयं ईश्वर के दूत हैं जो कभी झूठ नहीं कर सकते। उनका प्रश्न और भी महत्वपूर्ण हो जाता है। वे पूछते हैं, आप लोग जीवित को मृतकों में क्यों ढूंढती हैं? वे यहां नहीं हैं, वे जी उठे हैं। गलीलिया में रहते समय उन्होंने जो आप लोगों से कहा था वह याद कीजिए। उन्होंने यह कहा था कि मानव पुत्र को पापियों के हवाले कर दिया जाना होगा, क्रूस पर चढ़ाया जाना होगा और तीसरे दिन जी उठना होगा। जैसे हम पढ़ते हैं लूकस के सुसमाचार में अध्याय 24 पद संख्या 5 से 7 तक।
संत लूकस का कहना है कि यीशु के शिष्यों ने अपने गवाहों को शुद्ध बकवास माना और उन पर विश्वास नहीं किया। ये वही लोग हैं जिन्होंने यीशु पर विश्वास नहीं किया था, जिन्होंने एक बार नहीं बल्कि तीन बार कहा था कि वह फिर से जी उठेंगे। अगर वे अपने गुरुवर पर विश्वास नहीं करेंगे तो वे महिलाओं की गवाही पर कैसे विश्वास करेंगे? यीशु वास्तव में जी उठे हैं। हालेलुया। यीशु का पुनरुत्थान ईश्वर की योजना के सच होने और नियत समय पर धर्म ग्रंथों की पूर्ति के बारे में है। यीशु का पुनरुत्थान अंधकार पर प्रकाश की विजय, असत्य पर सत्य की विजय और मृत्यु पर जीवन की विजय के बारे में है। यीशु के पुनरुत्थान ने मृत्यु को ही घंटी बजाकर मृत्यु को समाप्त कर दिया है। हम पुनरुत्थान के लोग हैं। इसका मतलब यह है कि हम आशा और आनंद पर जीते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि पुनरुत्थित प्रभु हमारे साथ हैं। हालेलुया। पास्का जागरण के सभी पाठ हमें मुक्ति के इतिहास के महत्वपूर्ण क्षणों को फिर से जीने और कृतज्ञता और प्रेम की भावना के साथ याद करने के लिए आमंत्रित करते हैं। मुक्ति का इतिहास दुनिया की रचना के साथ शुरू होता है। सब कुछ इसलिए हुआ क्योंकि ईश्वर ने चाहा और सब कुछ अच्छा ही निकला। भले ईश्वर ने सातवें दिन विश्राम किया और इजरायली लोगों को विश्राम के दिन को स्थापित करने, बनाए रखने और पवित्र करने में मदद की। नवीनीकरण की आवश्यकता को मानव जाति महसूस करती है। इसलिए भजनकार भजन 104 पद संख्या 30 में गाते हैं, तू प्राण फूंक देता है तो वे पुनर्जीवित हो जाते हैं और तू पृथ्वी का नया रूप बना देता है। कुलपति इब्राहिम में ईश्वर ने एक नया राष्ट्र को अपना बनाया। ईश्वर इब्राहिम के द्वारा चुने हुए राष्ट्र की निष्ठा की जांच करना चाहता था, जो अपने एकलौते पुत्र इसहाक को बलिदान करने की इच्छा से मोरिया पर्वत पर अपनी विश्वसनीयता को स्थापित करता है।
उत्पत्ति ग्रंथ से लिया गया आज का दूसरा पाठ आशीर्वचन के साथ समाप्त होता है, जब ईश्वर जो इब्राहिम के व्यवहार से प्रसन्न होता है और उसे निम्नलिखित शब्दों से आशीष देता है, मैं तुम पर आशीष बरसाता रहूंगा, मैं आकाश के तारों और समुद्र के बालू की तरह तुम्हारे वंशज को असंख्य बना दूंगा और वे अपने शत्रुओं के नगरों पर अधिकार कर लेंगे। तुमने मेरी आज्ञा का पालन किया, इसलिए तुम्हारे वंश के द्वारा पृथ्वी के सभी राष्ट्रों का कल्याण होगा। हम पढ़ते हैं उत्पत्ति अध्याय 22 पद संख्या 17 और 18। इसके बाद आने वाला स्तोत्र 15 इब्राहिम के रवैये की पुष्टि करता है, क्योंकि उसे एक ऐसा व्यक्ति के रूप में चित्रित किया गया है जिसने एक गंभीर प्रार्थना के साथ प्रभु में शरण ली। मुझे बचाओ ईश्वर, मैं तुम्हारी शरण लेता हूं। निर्गमन ग्रंथ से लिया गया आज का तीसरा पाठ मुक्ति घटना को याद दिलाता है। निर्गमन ग्रंथ के लेखक ने इस घटना को निम्नलिखित शब्दों से सारांशित किया है। इस्राएली तो समुद्र की सूखी तह पार कर गए, पानी उनके दाएं और बाएं दीवार बनकर ठहरा गया था। उस दिन प्रभु ने इस्राएलियों को मिस्रियों के हाथों से छुड़ा दिया। इस्राएलियों ने समुद्र के किनारे पर पड़े हुए मिस्रियों को देखा। इस्राएली मिस्रियों के विरुद्ध किया हुआ प्रभु का यह महान कार्य देखकर प्रभु से डरने लगे। उन्होंने प्रभु में और उसके सेवक मूसा में विश्वास किया। जैसा कि हम पढ़ते हैं निर्गमन अध्याय 14 पद संख्या 29 से लेकर 31 तक। इस पाठ के बाद आने वाला गीत निर्गमन की घटना का अनुवर्ती है, जहां इसराइल के लोग यहोवा की महिमामय विजय का जश्न मनाते हुए यहोवा के लिए गाते हैं। चौथा पाठ यशायाह नबी के ग्रंथ से लिया गया है, जो नबी को निर्वास जीवन जीने वाले यहूदियों के बीच में दर्शाता है। नबी यशायाह लोगों से उनके निर्वासन के अंत और उनकी मातृभूमि में लौटने की बात करता है।
इसलिए हम देखते हैं कि प्रभु की प्रतिज्ञा नबी के शब्दों में पूरी हो जाती है। यशायाह के ग्रंथ में अध्याय चौवन पद संख्या दस में यहोवा के आश्वासन देने वाले शब्दों को हम देखते हैं। चाहे पहाड़ टल जाए और पहाड़ियां डबाडोल हो जाएं, किंतु तेरे प्रति मेरा प्रेम नहीं टलेगा और तेरे लिए मेरा शांति विधान नहीं डमाडोल होगा। यह तुझ पर तरस खाने वाला प्रभु का कथन है। पांचवां पाठ एक बार फिर नबी यशायाह के ग्रंथ से लिया गया है, जहां यहोवा ईश्वर इज़राइल के लोगों से किया हुआ विधान को नवीनीकृत करने और इसे चिरस्थायी बनाने के लिए उनके पास लौटने के लिए आमंत्रित करता है। वह लोगों से वादा करता है कि अगर वे उसके पास आएंगे तो उनकी आत्माएं जीवित रहेंगी। वह अपने वचनों की तुलना वर्षा और हिमपात से करता है, जो आकाश से नीचे आते हैं और पृथ्वी को उपजाऊ बनाए बिना और प्रचुर मात्रा में फल उत्पन्न किए बिना अपने स्रोतों पर कभी नहीं लौटते। जैसा कि हम नबी यशायाह के ग्रंथ अध्याय बारह पद संख्या दो और तीन में पढ़ते हैं, प्रभु ने मेरा उद्धार किया, तुम आनंदित होकर मुक्ति के स्रोत के जल में भरोगे। एक नया जीवन शुरू करने के लिए एक नया हृदय की आवश्यकता पर ईश्वर ने नबी एजेकियल के माध्यम से जोर दिया है। यह इसलिए है कि इज़राइल के घराने ने ईश्वर के पवित्र नाम को अपवित्र किया है। यहोवा कहता है कि वह इज़राइल के लोगों पर शुद्ध जल छिड़केगा। वह मेरी आत्मा को उनके भीतर रखेगा और उन्हें उसकी विधियों का पालन करता और उसके नियमों का पालन करने में सावधान रहता। रोमियों के नाम लिखे अपने पत्र में संत पौलुस बपतिस्मा संस्कार को प्रभु यीशु की मृत्यु और पुनरुत्थान के साथ तुलना करते हैं। एक प्रकार से इस्राएली जनता ने बपतिस्मा संस्कार को उस समय अनुभव किया जब वे लाल समुद्र के बीच में से गुजरे, लेकिन उस अनुभव ने उन्हें फिर से पाप न करने की गारंटी नहीं दी। इसलिए इस पास का जागरण हमें उस घटना को याद करता है। तो आइए भाइयों और बहनों, हम निम्नलिखित बिंदुओं पर हम अपना मन आकर्षित करें। सबसे पहले हम ईश्वर को उनकी रचना के लिए धन्यवाद दें। इब्राहिम को चुनने के लिए ईश्वर को धन्यवाद दें। निर्गमन घटना के लिए हम ईश्वर को धन्यवाद दें, जो हमारे बपतिस्मा संस्कार को हमें याद दिलाती है। ईश्वर की रचना के नवीनीकरण के साथ-साथ मानव जाति का नवीनीकरण होना भी आवश्यक है। ईश्वर के प्रतिज्ञा का नवीनीकरण और उसके प्रति निष्ठा क्रिस्तीय जीवन का महत्वपूर्ण अंग है। एक नया दिल, एक नई आत्मा आवश्यक है। और अंत में क्रिस्त में प्यारे भाई और बहनों, हम अपने बपतिस्मे के प्रतिज्ञाओं को याद करें और उस पर दृढ़ रहने की ईश्वर से आशीष और कृपा मांगे। आप सबों को हैप्पी ईस्टर। पुनरुत्थित प्रभु यीशु आपके दिलों को, आपके घरों को अपनी शांति और खुशी से हमेशा भर दे। पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर, आमेन।